Welcome back. मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था डीप वाटर, और डीप वाटर में just first part I had taught you, मैं I have taught you first part पढ़ा चुका हूँ। And one question I have got you written question was that what is the misadventure that William Douglas speaks about. एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना क्या है जिसके बारे में विलियम डगलस क्या करता है, बोलता है। तो मैं क्वेश्चन लिखवाया था वहां पर, देखिए उसी क्वेश्चन को मैं क्या कर रहा हूं, एक और दूसरे क्वेश्चन में ऐड आज हम लोग को करना है। और ये क्वेश्चन जो था सर 2015 में, 2015 में आया हुआ क्वेश्चन था, ठीक है। कॉपी कलम निकाल कर बैठो और एकदम लिख लेना है, आपके एनसीईआरटी से एकदम क्वेश्चन उठाना है। देखिए ये एनसीईआरटी में आपके एनसीईआरटी में क्वेश्चन लिखिए, आंसर जो लिखना है वो एनसीईआरटी के लैंग्वेज में लिखना है। तो आपके एनसीईआरटी में लैंग्वेज है, मैं अंडरलाइन करवाया हूं, ठीक है, उसको देख लेना है, ठीक है। क्वेश्चन था कि वाई, देखिए इसमें एक है क्वेश्चन है, अफ्रेड ऑफ का मतलब होता है से भयभीत। बोलना होगा मुझे तुमसे भयभीत है तो I am afraid of you, मुझे पानी से डर है तो बोलेंगे I am afraid of water. तो जब कभी किसी से डर होता है तो अफ्रेड ऑफ का प्रयोग होता है या अवर्जन ऑफ का प्रयोग होता है, आपके एनसीईआरटी में है, ठीक है। तो यहाँ पर कह रहा है कि वाई का मतलब क्यों वाज बने था, डगलस बने डगलस को, अफ्रेड ऑफ बने भयभीत, और वाटर बने किससे, पानी से। तो हो गया कि डगलस को पानी से डर क्यों था या डगलस को पानी से भयभीत क्यों था, या डगलस को पानी से डर क्यों था, इसी को आप बोलेंगे। इसी में एक और क्वेश्चन पूछा कि what happened माने क्या हुआ टू हिम, उसे एज अ चाइल्ड माने बच्चे के रूप में। तो वही मिस एडवेंचर के बारे में, यहां से यहां तक तो क्वेश्चन ये है जो मिस एडवेंचर के बारे में है आपको लिखना है। लेकिन इतना सा क्वेश्चन अलग है कि उसको पानी से डर क्यों हुआ, क्यों था उसको पानी से डर, ठीक है, शुरू से उसको पानी से डर क्यों था, ठीक है। तो आप किताब निकालो, यहां पर देखो लिखा होगा कि from the beginning however I had an aversion to the water of when I was in it, ठीक है, है ना, कि उसको पानी से शुरू से ही डर था जब उसको उसमें पानी में होता था। तो आपको पता है कि जब वो, वो दो या तीन साल के था तो उसके पिताजी कहाँ पर, कैलिफोर्निया के बीच पर ले, ले गए थे और एक वेव्स जो क्या था उसको स्वेप्ट अवे कर दिया था, और जिसके चलते जो उस सर्फ अथी में गिर गया था, उसी समय से उसको पानी से क्या हो गया था, डर हो गया था। तो उसी को आंसर लिखना है कि उसको पानी से डर क्यों हुआ था। तो देखिए यहाँ पर लिख रहे कि व्हेन मतलब जब डगलस वाज थ्री और फोर इयर्स ओल्ड, आप ऐसे लिखेंगे, ठीक है, लेटर में लिखेंगे, ऐसे मैं लिख दिया हूं कि when Douglas was three और फोर इयर्स ओल्ड, जब डगलस तीन या क्या साल का था, चार साल का था, his father took him, उसके पिताजी का कर, उसके पिताजी उसे ले गए टू the beach, माने कहां पर, बीच पर, समुद्र के किनारे पर, इन कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया के समुद्र के किनारे पर क्या कर गए, ले गए। कैलिफोर्निया पता है कि यूएसए का एक, हम लोग पता है विलियम डगलस कोई आम आदमी नहीं था, आपको पास सबसे लॉन्ग टर्म तक यूएसए का प्रेसिडेंट के रूप में रहने वाले जो कौन था, ठीक है, एडवाइजर के रूप में रहने वाले कौन थे, ये विलियम डगलस थे। तो उसी के जीवन में मिस एडवेंचर घटा था, तो उसी को हम लोग पढ़ रहे हैं। तो कैलिफोर्निया यूएसए का एक स्टेट है, तो उसी स्टेट के, उसी कैलिफोर्निया के बीच पर उसके पिताजी उसे क्या कर गए, ले गए। करा कि he and his father were standing together, वह और उसके पिताजी दो का थे, स्टैंडिंग माने खड़े थे, टुगेदर माने साथ साथ, ठीक है। ऐसे आप he and his father both were कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Standing together in the surf, जो छिलछिला पार्ट होता है उस पर का थे, खड़े थे। हो गया आई, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक से लिखा गया, आई नहीं होगा, ही होगा ना, तो ही हंग ऑन टू हिम, वह उसे पकड़ा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर his father भी कर सकते हैं कि वह अपने पिता को कस के पकड़ा हुआ था, हंग ऑन मैंने कस कर पकड़ना होता है, वह अपने पिता, वह अपने पिताजी को इसलिए लिख सकते हैं he hung on to his father, वो अपने पिता को कस कर पकड़ा हुआ था, ये वरना ये भी सही है, पकड़ा हुआ था। एट का मतलब फिर भी, the waves knock him down, फिर भी लहरों ने उसे क्या कर दिया, गिरा दिया, एंड स्वेप्ट हिम, और उसके ऊपर से क्या हो गया, बह गया, ठीक है। ही ब्यूरिड इन वाटर, वह पानी में क्या हो गया था, गड़ गया था। His breath was gone, उसकी साँसें का चली गई थी। He was frightened, वह का था, भयभीत था, वह डर गया था। That's why Douglas was afraid of water, इसलिए डगलस को पानी से का था, डर था। अब इसी में यहाँ से एक भाग का क्वेश्चन हो गया कि उसको पानी से डर क्यों था। अब ये कि what happened to him as a child, उसे बच्चे के रूप में क्या हुआ, तो उसी क्वेश्चन को आगे मिला देना है कि when William Douglas was ten और इलेवन ईयर्स ओल्ड, जब विलियम डगलस दस या ग्यारह साल का था, he started to learn swimming in the Y M C A swimming pool, वह Y M C A swimming pool में तैरने सीखने का क्या शुरू किया। He started to learn to swim in the Y M C A swimming pool, वह Y M C A swimming pool में तैरना का किया, तैरने सीखने के लिए क्या किया, शुरू किया। He did not go Yakima river because Yakima river was treacherous for him, वह याकिमा रिवर में नहीं जाता था क्योंकि याकिमा रिवर उसके लिए क्या था, खतरा, खतरनाक था। He went why he went to YMCA swimming pool because YMCA swimming pool was safe for him. वह YMCA swimming pool में जाता था। He went to YMCA swimming pool, वह YMCA swimming pool में जाता था because YMCA swimming pool was safe for him, क्योंकि YMCA swimming pool उसके लिए क्या था, सेफ था, ठीक है। YMCA swimming pool उसके लिए क्या था, सेफ था। आगे है कि one morning he was sitting on the edge of, one morning, one morning he was sitting on the edge of YMCA swimming pool. एक सुबह वह YMCA swimming pool के किनारे का क्या हुआ था, बैठा हुआ था। There was no one, there was none, वहां कोई नहीं था। The water was still, और पानी एकदम का थी, माने स्थिर थी। हो गया। Just then a burly boy या a bruiser boy came there, तभी एक युवा लड़का वहां आया, ठीक है। एंड he told, और उसने कहा, ये किताब में है, बताया था ना उसने कहा कहा था से, ठीक है। और उसने कहा था कि।
How did you like to be, और उसने कहा, एंड ही टोल्ड, और उसने कहा, hi skinny, how did you like to be ducked, तुम क्या, क्या तुम तैरना नहीं चाहोगे। और विथ that, और इसी के साथ ही पिक्ड अप विलियम डगलस, और वह विलियम डगलस को क्या कर लिया, उठा लिया। And he tossed him into the deepest part of water, और वह पानी के सबसे गहरे भाग में क्या कर दिया, फेंक दिया। William Douglas was almost drowned, William Douglas लगभग क्या हो गया था, डूब गया था। It was the misadventure that William Douglas speaks about, यही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है जिसके बारे में विलियम डगलस का क्या था, का क्या बोलता है, और यही उसके जीवन में क्या किया था, हुआ था। तो ये आपको जो था से अभी तक, ये जो आपको था से अभी तक जो आपको क्वेश्चन बताया गया वहां से था। अब मैं रीडिंग कर रहा हूं, तो अगला पार्ट आपको देखना है, अगले पार्ट के लिए अगला वीडियो को देखें, ठीक है। यहां तक मैं फर्स्ट पार्ट में क्वेश्चन था जो कि 10 नंबर का क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूं। अब मैं अगला पार्ट आपको क्या कर रहा हूं, पढ़ रहा हूं, ठीक है।